Hello everyone and welcome back to my channel Learner's Hub. तो आज जो हम लोग short story डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है The Yellow Wallpaper, जो कि एक American short story writer Charlotte Perkins Gilman के द्वारा लिखा गया है। तो अब देखिए, इस वीडियो को डायरेक्टली शुरू करने से पहले ना मैं आप लोगों को इस स्टोरी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स या बातें बता देना चाहता हूँ, ताकि आगे चलकर आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन ना हो और ये स्टोरी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि स्टोरी को ना ईयर 1890 में लिखा गया और फिर ईयर 1892 में इसे बॉस्टन सिटी के एक मंथली मैगज़ीन जिसका नाम द न्यू इंग्लैंड मैगज़ीन था, तो उसमें इसे सबसे पहली बार पब्लिश किया गया। और फिर ईयर 1899 में यानी सात साल के बाद इसे दोबारा से इसे एक बुक के फॉर्म में पब्लिश किया गया। फिर इसकी दूसरी ज़रूरी बात यह है कि ये स्टोरी जो है ना The Yellow Wallpaper, तो ये एक गॉथिक फिक्शन और एक सोशो पॉलिटिकल एलिगरी के जॉनर में फॉल करता है या उस कैटेगरी के अंदर आता है। तो अब गॉथिक फिक्शन तो इसलिए क्योंकि इस स्टोरी में हमें काफ़ी सारी जगहों पर हमें साइकोलॉजिकल हॉरर देखने को मिलता है, और सोशो पॉलिटिकल एलिगरी इसलिए क्योंकि स्टोरी के मेन प्लॉट के पीछे राइटर हमें वुमेन की सोशल इश्यूज़ को दिखाने की कोशिश करती हैं और वो हमें उनके चार दीवारों के अंदर रहने वाली कन्फाइनमेंट को भी दिखाने की कोशिश करती हैं। फिर इसकी तीसरी ज़रूरी बात यह है कि स्टोरी को ना अमेरिकन फेमिनिस्ट लिटरेचर में इसे एक काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क माना जाता है, क्योंकि ये पुरुषों के या मेंस के उन एटीट्यूड को दिखाता है which were very common during the nineteen century towards women's mental and physical health. और अब फाइनली इसकी लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये स्टोरी जो है ना The Yellow Wallpaper, तो ये असल में एक जर्नल एंट्री की सीरीज़ है या एक डायरी एंट्री की कलेक्शन है। जैसा कि हम अपने पर्सनल डायरी में एंट्री करते हैं ना या लिखते हैं, तो वैसे ही ये एक डायरी एंट्री की कलेक्शन है और इन्हीं कलेक्शन को एक साथ असेंबल करके या गैदर करके इस स्टोरी के प्लॉट को कंस्ट्रक्ट किया गया है और इसे एक स्ट्रक्चर दिया गया है, जहाँ पर इस स्टोरी के जो नैरेटर हैं वो हमें एक अननोन से लेडी की स्टोरी बताती हैं जिससे कि किसी तरह का नर्वस डिप्रेशन हो जाता है after giving birth to a baby child. और इसी नर्वस डिप्रेशन को ठीक करने के लिए उस अननेम्ड लेडी के जो हस्बैंड होते हैं ना, जिसका नाम जॉन होता है, तो वो उसे ट्रीटमेंट के लिए वो उसे शहर से थोड़ी दूर किसी कंट्री साइड मैंशन में ले आते हैं ताकि वहाँ पर वो जल्दी से ठीक हो जाए और वो वापस से वो पहले की तरह नॉर्मल एक्ट करने लगे। तो चलिए अब ये तो हो गया इस टॉपिक से रिलेटेड काफ़ी डिटेल इन्फॉर्मेशन। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा short story है The Yellow Wallpaper, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो इस स्टोरी की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि एक अननोन सी यंग लेडी जिनका कि इस स्टोरी में हमें नाम नहीं बताया गया है, तो वो यंग लेडी जब शादी के बाद वो अपने पहले बच्चे को जन्म देती है ना, तो अचानक से उन्हें किसी तरह का नर्वस डिप्रेशन या हिस्टीरिया हो जाता है, जिसमें कि एक इंसान के इमोशंस उसके कंट्रोल में नहीं रहते हैं और उसे एक तरह का साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर या स्ट्रेस सा हो जाता है। तो वो लेडी जब अपने हस्बैंड जॉन से ये बताती है कि उसे कुछ अजीब सा लग रहा है और उसे ऐसा लग रहा है कि जैसे उसके आसपास का एटमॉस्फेयर या उसके आसपास का सिचुएशन उसे बीमार कर रहा है, तो उस लेडी के हस्बैंड जो कि एक डॉक्टर भी होते हैं, तो वो उसे सजेस्ट करते हैं कि ये बस एक स्लाइट सा नर्वस डिप्रेशन या हिस्टीरिया है जो कि आराम करने से और ताज़ी हवा लेने से ठीक हो जाएगा। तो इसीलिए अपने वाइफ को अच्छे से ट्रीटमेंट देने के लिए और उसके एटमॉस्फेयर को या उसके आबो हवा को चेंज करने के लिए वो ये डिसाइड करते हैं कि अगले तीन महीनों के लिए वो अपने समर वैकेशन को अच्छे से स्पेंड करने के लिए वो कंट्री साइड के किसी बड़े से मैंशन में या स्टेट में जाकर रहने वाले हैं। और अब यहाँ से इस स्टोरी का जो मेन प्लॉट है ना, वो शुरू होता है। तो वो लेडी जब अपने हस्बैंड जॉन के साथ वो उस कंट्री साइड के किसी बड़े से मैंशन में पहुँचती है, तो वो ये देखकर काफ़ी सरप्राइज हो जाती है कि आखिर उन लोगों को इतने कम किराए में इतना बड़ा मैंशन कैसे मिल गया और आखिर ये मैंशन इतने लंबे समय से खाली क्यों था। तो वो लेडी फिर थोड़े रोमांटिक टोन में वो ये कमेंट करती है कि ये घर दिखने में कितना बड़ा और आलीशान है और उतना ही मिस्टीरियस भी। तो अब देखिए उस मैंशन के चारों तरफ ना एक बड़ा सा ब्यूटीफुल गार्डन भी होता है, बिल्कुल किसी फेरी टेल की तरह। और इसके साथ ही उस मैंशन के नीचे वाले फ्लोर में काफ़ी सारे ब्यूटीफुल रूम्स होते हैं और उसके ऊपर वाले फ्लोर में एक बड़ा सा स्पेशियस कमरा होता है जहाँ पर हर वक्त ताज़ी हवा भी आती रहती है। बट उस ऊपर वाले कमरे का बस यही एक प्रॉब्लम होता है कि उस रूम के दीवारों पर ना उसके चारों तरफ एक अजीब सा पुराना येलो कलर का वॉलपेपर लगा होता है जो कि कई जगहों से फटा होता है। और इसके साथ ही उन वॉलपेपर्स पर ना कुछ अजीब से प्रिंट होते हैं या पैटर्न बने होते हैं जो कि दिखने में थोड़े से डिस्टर्बिंग होते हैं। सो नाउ ये स्टोरी जब थोड़ा आगे बढ़ता है और वो लेडी अपने हस्बैंड के साथ उस मैंशन में अंदर जाती है, तो वो लेडी फिर अपने हस्बैंड जॉन से ये रिक्वेस्ट करती है कि वो नीचे वाले किसी कमरे में ही रहना चाहती है, बट उसके हस्बैंड उसे ये कहकर मना कर देते हैं कि ऊपर वाला कमरा उसके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि वो रूम ज़्यादा बड़ा और स्पेशियस है और वहाँ पर हर वक्त ताज़ी हवा भी आती रहती है। तो अपने हस्बैंड के इन्हीं सजेशंस को एक्सेप्ट करके वो लेडी फिर उस ऊपर वाले रूम में ही रहने लगती है और उस लेडी को ऐसा लगता है कि ज़रूर ये रूम पहले कोई नर्सरी रहा होगा जहाँ पर कुछ बच्चों ने मिलकर उन्होंने ही इन दीवारों के वॉलपेपर्स को नोचा होगा या टीयर किया होगा।
तो अब कुछ समय तक यूँ ही उस घर में रहने के बाद उस लेडी को ना ये रियलाइज़ होता है कि उस घर में कुछ तो बहुत ही अजीब सा है जो कि उन्हें और ज़्यादा बीमार कर रहा है, स्पेशली उनके रूम में। तो अब देखिए असल में ना प्रॉब्लम उस घर में या उस रूम में नहीं होता है, बल्कि प्रॉब्लम उस लेडी के ट्रीटमेंट में होता है और उनके रहन सहन और उनके लाइफस्टाइल में होता है। क्योंकि नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पे अक्सर महिलाओं को उतनी आज़ादी नहीं दी जाती थी जितनी कि आज दी जाती है, और उन्हें सिर्फ घर के चार दीवारों तक या डोमेस्टिक लाइफ तक ही सीमित रखा जाता था, और इसी वजह से उन्हें डिप्रेशन या किसी और तरह का साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर हो जाता था, क्योंकि उन्हें अपनी मर्ज़ी से कुछ करने का अधिकार ही नहीं था। तो इस यंग लेडी के केस में भी कुछ ऐसा ही होता है, जहाँ पर उसके हस्बैंड जॉन जो होते हैं ना, वो उसे कोई भी डिसीजन उनकी खुद की मर्ज़ी से लेने ही नहीं देते हैं एंड वो तो उन्हें किसी बच्चे की तरह ट्रीट करते हैं। और इतना ही नहीं, उस लेडी का जो ट्रीटमेंट चल रहा होता है ना, जो कि उसके डॉक्टर हस्बैंड के द्वारा ही प्रेस्क्राइब किया गया होता है, तो उसमें भी उनके हस्बैंड जॉन का ये कहना होता है कि उसकी वाइफ को टोटल रेस्ट की ज़रूरत है और उसकी वाइफ को किसी भी तरह का फिजिकल या मेंटल वर्क करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो बस चौबीसों घंटे वो अपने रूम में ही बैठकर आराम करती रहें। ना तो उन्हें कोई पढ़ने की आज़ादी थी, ना तो उन्हें कुछ लिखने की आज़ादी थी और ना ही उन्हें किसी बाहर वाले से मिलने की आज़ादी थी। वो तो इवन अपने बच्चे तक को नहीं देख सकती थी। तो अब इतने सारे रिस्ट्रिक्शंस होने की वजह से कोई भी आदमी या औरत कैसे ठीक हो सकता है जब उसके ऊपर इतने सारे रिस्ट्रिक्शंस हो और उसे किसी और के हिसाब से मैनिपुलेट किया जा रहा हो या कंट्रोल किया जा रहा हो। तो अब जैसे जैसे समय बीतता जा रहा था वैसे वैसे करके उस लेडी का जो मेंटल कंडीशन था ना, वो और ज़्यादा बिगड़ता चला गया और वो लेडी फिर अपने रूम में लगे उस येलो कलर के फेडेड प्रिंटेड वॉलपेपर से फ्रस्ट्रेट हो जाती है और वो फिर अपने हस्बैंड से ये कहती है कि देखिए, आप या तो इस रूम के वॉलपेपर को चेंज कीजिए या फिर मुझे किसी दूसरे रूम में शिफ्ट करवा दीजिए। बट उसके हस्बैंड उसे रिप्लाई देते हैं कि तुम ना इन सब फालतू की चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान मत दिया करो और तुम शांति से आराम करो और अपने दिमाग को शांत रखो, वो बस एक वॉलपेपर ही तो है। और इसी तरह से वो फिर से अपनी वाइफ के प्रॉब्लम को नहीं समझ पाते हैं और वो उसे इग्नोर कर देते हैं। और इसके साथ ही उस लेडी के हस्बैंड यानी जॉन वहाँ पर वो अपनी एक बहन जिसका नाम जेनी होता है, तो वो उसे भी वहाँ पर बुला लेते हैं ताकि वो वहाँ पर उनकी वाइफ का ध्यान रख सके और उनके घर को थोड़ा मैनेज कर सके। बट वो अपनी वाइफ की रियल प्रॉब्लम को तो समझ ही नहीं पाते हैं, जो कि चार दीवारों के अंदर एक रूम में कैद रहने की वजह से हुआ होता है।
फिर इसी तरह से जब थोड़ा और समय बीतता है, तब वो लेडी का जो मेंटल कंडीशन होता है ना, वो धीरे धीरे करके इतना बिगड़ जाता है कि उस लेडी को ना फिर उस येलो कलर के वॉलपेपर में और उसके प्रिंट में उसे एक रहस्यमयी या मिस्टीरियस पैटर्न दिखने लगता है और उसे उस येलो कलर के वॉलपेपर में से एक अजीब से फाउल स्मेल आने लगती है। और इतना ही नहीं, उस लेडी का जो इमेजिनेशन होता है ना, वो उसके दिमाग से इतना बेकाबू हो जाता है कि उसे उस घर के मैंशन के अगल बगल यानी उस गार्डन के रास्तों में उसे कुछ काले रंग के परछाई वाले लोग भी दिखने लगते हैं। तो वो लेडी जब अपने हस्बैंड जॉन से ये सब बताती है तो उसके हस्बैंड फिर उसे रिप्लाई देते हैं कि ये सब बस उसके इमेजिनेशन या फैंटेसी का ही एक प्रोडक्ट है और अगर वो शांत रहेगी तो ये सब ठीक हो जाएगा। तो वो लेडी फिर जॉन से रिक्वेस्ट करती है कि अगर वो थोड़ा बाहर जाएगी, कुछ एक्टिविटी परफॉर्म करेगी, अपने दोस्तों से मिलेगी तो वो जल्दी ठीक हो सकती है। बट उसके हस्बैंड फिर से उसे ये कहकर मना कर देते हैं कि ज़्यादा लोगों से मिलने पर उसकी जो फिज़िकल कंडीशन थोड़ी बहुत ठीक भी हुई है, वो और ज़्यादा बिगड़ जाएगी। और फिर इसी तरह से एक दिन जब जुलाई के महीनों में उनके फैमिली मेंबर्स भी वहाँ पर उनके पास आ जाते हैं कुछ दिनों के लिए, तो इससे उस लेडी की तबीयत और भी ज़्यादा बिगड़ जाती है और वो और ज़्यादा टायर्ड और फ्रस्ट्रेट हो जाती है। और अब इस पॉइंट पर आकर इस स्टोरी में ना एक ट्विस्ट आता है और वो ट्विस्ट ये होता है कि वो लेडी जो है ना, वो अब ये डिसाइड करती है कि उसके हस्बैंड जॉन तो वैसे भी उसकी कोई बात समझते नहीं हैं और वो उसे इग्नोर करते हैं, तो इसीलिए वो अब खुद उस वॉलपेपर के मिस्ट्री को सॉल्व करेगी और वो उसके पैटर्न्स को समझने की कोशिश करेगी। तो अब इसके बाद वो लेडी फिर रात रात तक जाकर वो उस वॉलपेपर में बने उन डिफरेंट प्रिंट्स को और उसके पैटर्न्स को ऑब्जर्व करने लगी और वो उसे समझने की कोशिश करती। तो पहले कुछ दिनों के ऑब्जर्वेशन पर उस लेडी को उस पैटर्न में एक जेल जैसा कोई प्रिजन या कैद खाना दिखने लगता है, बट फिर कुछ और दिनों के ऑब्जर्वेशन के बाद उन्हें उस जेल में या उस कैद खाने में एक लड़की भी दिखने लगती है, जिसे देखने पर उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे वो लड़की उस कैद खाने में रेंग रही हो या क्रीप कर रही हो। और फिर फाइनली कुछ और दिनों के ऑब्जर्वेशन के बाद उस लेडी को उन वॉलपेपर के पैटर्न्स में और उसके सब पैटर्न्स में उसे ये दिखने लगता है कि जैसे एक कैद खाना है और उस कैद खाने में एक नहीं बल्कि बहुत सारी महिलाएँ उसके अंदर कैद हैं और पीड़ित हैं और वो महिलाएँ दिन के समय में वो उस वॉलपेपर में ही रेंगती रहती हैं या क्रीप करती रहती हैं, बट रात के समय में वो पूरे घर में घूमती रहती हैं। तो अब देखिए यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि उस लेडी को जो उन लड़कियों की या औरतों की जो परछाई दिखाई देती है ना उन पैटर्न्स के अंदर, तो वो असल में उस लेडी के दिमाग का ही एक इल्यूशन होता है या इमेजिनेशन होता है, क्योंकि वो खुद एक कन्फाइंड लाइफ को जी रही होती हैं जहाँ पर उन्हें कुछ भी करने का अधिकार नहीं होता है। वो सारा दिन बस एक रूम में कैद होती हैं और वो बस रात के समय वो उन पैटर्न्स को ऑब्जर्व करती हैं।
और कभी-कभार वो अपने हस्बैंड से छुपकर वो सीक्रेटली डायरी लिखती हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों की वजह से उसे डिप्रेशन हो जाता है और फिर आगे चलकर उन्हें अपनी लाइफ और अपनी जैसी और औरतों की लाइफ का एक प्रोटोटाइप दिखने लगता है या एक इमेज दिखने लगता है उन वॉलपेपर के पैटर्न्स के अंदर। तो अब इस स्टोरी के लास्ट में क्या होता है, इस स्टोरी के लास्ट में ना दो मेजर इंसिडेंट्स होते हैं, जिसमें से पहला तो तब होता है जब एक दिन जॉन के सिस्टर जेनी अपनी भाभी को या उस लेडी को देखने के लिए वो उसके रूम के अंदर आती हैं और तभी जेनी दीवार से निकल रहे उन येलो कलर के रंग को ऑब्जर्व करने लगती हैं, क्योंकि उन्होंने ऐसा येलो कलर पहले भी जॉन के और अपनी भाभी या उस लेडी के कपड़ों में देखा होता है, तो इसीलिए वो उन दीवार से निकल रहे उन येलो कलर के रंग को ऑब्जर्व करने लगती हैं। तो जेनी जब उस वॉलपेपर के येलो कलर को ऑब्जर्व कर रही होती हैं तो तभी अचानक से पीछे से वो लेडी जेनी को आकर डरा देती हैं और वो उसे अपने रूम से बाहर निकाल देती हैं, ये सोचकर कि जेनी को कहीं उन पैटर्न्स के बारे में कुछ पता ना चल जाए। और अब फाइनली इसका लास्ट इंपॉर्टेंट इवेंट तब होता है जब कुछ दिनों में ही वो लोग अपने समर वैकेशन को स्पेंड करके वो लोग वहाँ से वापस अपने घर जाने वाले होते हैं, तभी वो लेडी ये डिसाइड करती हैं कि वो उस वॉलपेपर में कैद उन औरतों को या उन महिलाओं को वो हमेशा के लिए आज़ाद करवा देंगी। तो पहले कुछ दिनों तक तो वो लेडी थोड़ा-थोड़ा करके वो उन वॉलपेपर्स को फाड़ने लगती है, बट उनके हॉलिडे के आखिरी दिन पर जब सारा सामान ऑलमोस्ट उस रूम से हटा दिया जाता है बस एक बेड को छोड़कर, तो उस रात वो लेडी क्या करती है, सबसे पहले तो वो अपने रूम को लॉक करके वो उसकी चाबी को खिड़की से नीचे फेंक देती है और अपने रूम को लॉक करने के बाद वो उन वॉलपेपर्स को फाड़ना शुरू कर देती है। और फाइनली वो लेडी फिर अपने आपे को खो देती है या अपने कंट्रोल से बाहर हो जाती है और वो फिर किसी जानवर की तरह या किसी ज़ॉम्बी की तरह वो सब कुछ नोचने लगती है या फाड़ने लगती है। और इतना ही नहीं, उस लेडी के हाथों से खून निकलने लगता है और वो फिर अपने दांतों से वो पलंग को नोचने लगती है। और लास्टली जब उसके हस्बैंड अपनी बहन जेनी की मदद से वो चाबी को ढूंढने में कामयाब हो जाते हैं और वो जब उसके रूम के अंदर आते हैं तो ऐसे भयानक दृश्य को या ऐसे व्यू को देखकर वो वहीं पर बेहोश हो जाते हैं और वो लेडी ज़मीन पर किसी जानवर की तरह क्रॉल कर रही होती है, रेंग रही होती है और वो अपने हस्बैंड के बॉडी पर ही फिर क्रीप करने लगती है। तो अब इस पॉइंट पर आकर ये स्टोरी यहीं पर ख़त्म हो जाता है। तो इस तरह से वीडियो ख़त्म होता है एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.